देश में जिस तरह से छोटे छोटे मुद्दों को हवा देने का चलन देखने को मिल रहा है, उससे तो यही साबित हो रहा है कि ऊंचे पदों पर बैठे लोग किसी न किसी तरह से खुद को सुर्खियों में रखना चाहते हैं। अब जरा त्रिपुरा की गवर्नर tathagata roy का बयान सुनिए, जिसमें उन्होंने एक ऐसे विवाद को जन्म दिया है कि सोशल मीडिया पर हंगामा मच गया है। असल में हाल ही में जब दिल्ली एनसीआर में सुप्रीम कोर्ट ने पटाखों की बिक्री पर बैन लगाया, तो उसके तुरंत बाद के बाद गवर्नर tathagata roy ने ट्वीट करते हुए कहा कि जल्द ही हिंदुओं के अंतिम संस्कार पर भी रोक लग सकती है। वो तो यहाँ तक बोल गए कि इस तरह के फैसले में उन्हें सांप्रदायिक साजिश की बू आ रही है, क्योंकि एक के बाद एक हिंदुओं के त्योहारों को लेकर निशाना साधा जा रहा है। उन्होंने तो अपने ट्वीट में यहाँ तक लिख दिया है कि कहीं दही हांडी आज पटाखा, कल को हो सकता है प्रदूषण का हवाला देकर मोमबत्ती और अवार्ड वापस करने वाले गैंग हिंदुओं की चिंता जलाने पर याचिका डाल दें। खैर, जब मीडिया ने गवर्नर tathagata roy ने इस ट्वीट के बारे में सफाई मांगी तो उन्होंने कहा कि उन्होंने कहीं पर भी संवैधानिक सीमा को पार नहीं किया है। खैर, इस तरह के ट्वीट करने से पहले ऊंचे पदों पर बैठे लोग यह तक नहीं सोचते कि इस तरह की बयानबाजी का देश की जनता पर कैसा प्रभाव पड़ेगा। SPN9 news room की रिपोर्ट।